Bandhan retirement fund NFO review by Plan Your World analysis. हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इस तरीके से आपकी requirement for retirement and retirement planning, then we shall discuss features of this fund, then we shall discuss use of this NFO in your situation. ये सारी चीजें आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। So quick review of your retirement planning. आपकी retirement planning की अगर बात करूं तो आपकी रिक्वायरमेंट क्या है ओवरऑल। सबसे पहले जब भी रिटायरमेंट की बात आती है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है आपका रिक्वायरमेंट। आपको आपकी लाइफ में कितने पैसे की ज़रूरत पड़ेगी रिटायरमेंट के बाद। हम क्या करते हैं, अक्सर हम लोग बात करते हैं कि चलिए कुछ इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं और इससे काम हो जाएगा। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्या इन्वेस्टमेंट से आपका पर्पस सॉल्व होगा या आपको अपनी इनकम को प्लान करना पड़ेगा? मैं अगली स्लाइड में आपको दिखाऊंगा। सो, यहाँ पे दो बातें आती हैं। वन is accumulation phase, जिसको हम लोग इस तरह से बोल सकते हैं कि this is investment phase. आप अपने करियर में जॉब कर रहे हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, आप अपने लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ताकि रिटायरमेंट के बाद आप बहुत अच्छी लाइफ जी सकें। किससे? एक बहुत बड़ा कॉर्पस आप यहाँ पे क्रिएट करें और रिटायर हो जाएं। So that will be your distribution income phase, जहां पे आप अपने इन्वेस्टमेंट को रखेंगे और वहां से इनकम को लेंगे। सो, ये फंड आपको कहां पे मदद करता है, इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सो, ये है आपकी लाइफस्टाइल, पूरी लाइफ साइकिल की अगर मैं बात करूं तो ये है आपका पूरा जीवन चक्र। आपने 60 की उम्र में अगर रिटायरमेंट लेना है, 55 पे लेना है, आपने 65 पे लेना है, जब भी रिटायरमेंट लेना है, अल्टीमेटली आपको रिक्वायरमेंट में सबसे पहले यहां पे आपके कितने खर्चे होंगे। क्या आपकी फिक्स्ड पेंशन से काम चल जाएगा? नहीं चलेगा। कितना रुपया लगेगा? सो, उसको भी डिस्कस करूंगा, बट इतना ध्यान रखिएगा आपकी रिक्वायरमेंट बढ़ती चली जाएगी लगातार लगातार आपको ज्यादा इनकम चाहिए मंथ ऑन मंथ। सो आपका आज का खर्चा अगर पचास हजार है तो हर दस साल में पैसा आपका डबल चाहिए। आपके खर्चे बढ़ के आएंगे। अमूल का दूध कितने रुपए लीटर था आपके दस साल पहले, आज कितने का और दस साल बाद कितने का होगा। सो, आप अगर इसको इस तरह से देखें कि जो भी पैसा आप यहां पे अर्न कर रहे हैं रिटायरमेंट के लिए आपके पास बैलेंस ईयर्स हैं करियर में। इन ईयर्स में जो भी आप सेविंग करेंगे और उसको इन्वेस्ट करके आपको ये इनकम क्रिएट करनी है। दो तरह से आप इसको कर सकते हैं, एक आप कर सकते हैं अपनी इनकम क्रिएट करके और दूसरा आप कर सकते हैं एक बहुत बड़ा कॉर्पस बना के जो कि आप इन्वेस्ट करेंगे और फिर इनकम लेंगे। सो, कैसे आप इस चीज को करेंगे?
तो आपकी रिक्वायरमेंट अल्टीमेटली क्या होने वाली है, ये सारे आपके खर्चे हैं जो पूरे खर्चे रहने वाले हैं पूरी लाइफ रिटायरमेंट के बाद भी। तो अगर पचास हज़ार का खर्चा है, मोबाइल, एसी, आपका कार, लाइफस्टाइल, खाना, दवाइयाँ, सब कुछ मिला के, तो आप अगर देखें हर दस साल में आपका खर्चा डबल हो रहा है। देन आप इस फेज़ में एक्यूमुलेशन फेज इसको बोलेंगे, जो भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे और यहाँ पे आपको मिलनी है इनकम। सो ये ग्राफिकल प्रेजेंटेशन है पूरा। सो साठ से लेके नब्बे तक की एज के आपको इनकम भी प्लान करके रखनी है अपनी। देन आता है बंधन का ये फंड। ये है एक ओपन एंडेड स्कीम जो कि आपका स्टार्ट हुआ है अट्ठाईस सितंबर से और बारह अक्टूबर तक ये रहेगा। बंधन का retirement fund, इसमें कौन सा एसेट एलोकेशन है, किस तरह से ये फंड काम करेगा, इस पे भी आऊँगा। क्या बोलता है ये फंड, आप इसमें इन्वेस्ट कर दीजिए। ये फंड आपका लगभग पाँच साल का लॉक इन है इसके अंदर में, या आपका रिटायरमेंट जो आपका पहले होगा वहां तक। इसका मतलब फाइव इयर्स का ये एक फंड है जो कि इक्विटी फंड है अपने आप में। अगर आप रिस्कोमीटर की बात करेंगे तो हाई रिस्कोमीटर है। सो फाइव इयर्स का फंड हो गया, इसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं मात्र हज़ार रुपये से। मुझे नहीं पता एक हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करके रिटायरमेंट में पैसा कितना बनने वाला है, क्योंकि अगर कॉर्पस की बात करूं तो बहुत बड़ा पैसा चाहिए होता है। पता चलता है पाँच करोड़ चाहिए, तीन करोड़ चाहिए, आप as per your lifestyle. So capital appreciation इसका अपने आप में ये पूरा का पूरा फोकस्ड है capital appreciation over long term. A hybrid scheme with investment in equity and equity related investments as well as debt and money market instruments. So ये दो तरह के उसमें पैसा लगाएगा। चूंकि ये इक्विटी फंड है तो हमेशा इसका सत्तर पचहत्तर परसेंट पैसा इक्विटी में ही रहने वाला है, बाकी पैसा आपका बॉन्ड्स में या डेट फंड्स में लगेगा। सो, अगर आप इसका देखें asset allocation, so equity and equity related instruments minimum fifty percent है, ये हमने सिट से लिया है इनके। देन आपके पास में maximum is hundred percent, so risk profile is very high for that part. Debt securities की अगर मैं बात करूं तो इसमें ज़ीरो से पचास परसेंट तक हो सकता है। आपके मन में सवाल आएगा पचास परसेंट होगा कैसे? सो इक्विटी मेंटेन करने के लिए इक्विटी का टैक्सेशन ये अपने आप में इक्विटी को बढ़ा के ही रखेंगे, और दूसरा इनको जब लॉन्ग टर्म अप्रिसिएशन देना है तो इक्विटी में ही रहेगा। सो, ये इसके अंदर भी इनविट्स में भी पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं अप टू टेन परसेंट, तो इन्होंने एलोकेशन दे दिया है। अब इसका यूज क्या है आपकी लाइफ में, हम उसके ऊपर बात कर लेते हैं। दोस्तों फाइव इयर्स का ये फंड है, आप इसको मान के चलें।
अगर याद कर लीजिए 15% का अगर रिटर्न है तो आपको ये पैसा जो भी आप लमसम इन्वेस्ट करेंगे, लमसम इन्वेस्टमेंट का अमाउंट डबल हो जाएगा, इंटू टू, टू टाइम्स हो जाता है 5 साल में अगर 15% पे है। अगर आप डायरेक्ट प्लान में लगाएंगे तो आपका रिटर्न लगभग 1 से 1.5% बढ़ जाएगा ईयरली, लगभग 1.5% ईयरली आपका बढ़ के आएगा। अगर आप रेगुलर प्लान में किसी बैंक या एडवाइज़र के ज़रिए लेंगे तो आपको 1.5% का ईयरली नुकसान होगा, आपके टोटल कॉर्पस के ऊपर रिटर्न कम आएगा। अब बात आती है क्या इसमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, क्या है अनोखा, क्या है नया। देखिए, जब रिटायरमेंट की बात आती है तो रिटायरमेंट अपने आप में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। आपकी टोटल रिक्वायरमेंट क्या है, तो क्या अगर आप दस हजार रुपये लगाएं, पांच हजार रुपये लगाएं, पांच लाख रुपए लगाएं, क्या वैल्यू करेगा? आपको सबसे पहले अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं that means you are interested in retirement. Friends, इस अप्रोच के साथ रिटायरमेंट पूरा नहीं होगा, because आपको पहले अपनी इनकम को प्लान करना पड़ेगा। जो आपको इनकम चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इन्वेस्टमेंट करें। आपके घर में अगर 10 आदमी गेस्ट के तौर पे आ रहे हैं डिनर पे, तो ऐसा थोड़ी होता है कि आपने 2 आलू लेके खाना बना दिया, आपने कह दिया चलो 100 ग्राम पनीर लगाओ और काम हो गया। नहीं, आप देखते हो आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसके अकॉर्डिंग आप खाना बनाते हैं। सिमिलरली आपको रिटायरमेंट की बात आती है तो 5 साल के लिए आपके पास इक्विटी फंड्स भी हैं, आप उनमें भी जा सकते हैं। आपको स्पेशली इस फंड की बहुत आवश्यकता शायद नहीं है। दूसरा, अगर आप इस फंड की बात करें retirement fund के तौर पे, एक चीज आपके काम आ सकती है, that is asset allocation. So asset allocation में अगर मैं बात करूं तो इसमें आप ये मान के चलिए 30% डेट एंड 70% इक्विटी रहेगा, जो कि आप अच्छे एमआईपी में भी पा सकते हैं। सो, नया फंड है, केयरफुली ध्यान रखिए, बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास में है, लेकिन अगर रिटायरमेंट के पर्पस की मैं बात करूं तो ये पर्पस को शायद पूरा नहीं करता हमारे हिसाब से। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।